इस वीडियो में जो हम यूएफा नेशंस लीग का एक मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा ऑस्ट्रिया वर्सेस फ्रांस के बीच। मैच का वेन्यू होगा ऑस्ट्रिया, किक ऑफ होगा रात में 12:15 AM पे। तो दोस्तों फ्रांस आप जानते होंगे बहुत बड़ा फुटबॉल प्लेइंग नेशन है। वर्ल्ड कप 2018 जो लास्ट वर्ल्ड कप था वो भी फ्रांस ने जीता था और कई बड़े बड़े स्टार प्लेयर्स इनके लिए खेलते हैं। फीफा रैंकिंग इनकी नंबर 3 है, तो बहुत बड़ी कंट्री है फ्रांस। इनका मैच है ऑस्ट्रिया से जिनकी फीफा रैंकिंग 34 है, बट एक डिसेंट साइड है ऑस्ट्रिया, कुछ अच्छे प्लेयर्स ऑस्ट्रिया के लिए भी खेलते हैं। मैच ऑस्ट्रिया के घर में होगा, लेकिन इस मैच में ऑन पेपर देखा जाए फ्रांस फेवरेट होगा। बट एक चीज़ मैं आपको वार्न कर दूं कि जो बड़े नेशंस है ना वो नेशंस लीग को बहुत ज़्यादा मतलब सीरियसली कंसीडर नहीं कर रहे हैं, बहुत लाइटली इसे ले रहे हैं। इस वजह से आप देखेंगे जो बड़े अपोनेंट बड़ी टीम्स हैं वो लोग उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रहे नेशंस लीग में। सेम यही हाल फ्रांस का भी है। अभी तक वो इस ग्रुप में थर्ड पोजीशन में है, दो मैचेस उन्होंने खेले, एक भी मैच वो नहीं जीत पाए। इतनी बड़ी स्क्वाड है, इतने अच्छे अच्छे प्लेयर्स हैं, स्टिल वो एक भी मैच नहीं जीता है। एक ड्रॉ है, एक लॉस है, दो में उन्होंने दो गोल स्कोर किए हैं और तीन गोल उन्होंने कंसीड किए हैं और अभी तक उनका इस ग्रुप में सिर्फ एक पॉइंट है। बात करें ऑस्ट्रिया की, ऑस्ट्रिया अभी सेकंड पोजीशन में है, दो में एक जीता है, एक हारा है, चार गोल स्कोर किया, दो कंसीड किए और थ्री उनके पॉइंट है। तो फ्रांस अगर यहाँ से आगे के मैचेस में अच्छा परफॉर्म नहीं करता तो फ्रांस का इस ग्रुप से बाहर हो जाने का भी खतरा इन पे मंडरा जाएगा, क्योंकि आप जानते होंगे जो टीम नंबर वन में फिनिश करेगी सिर्फ वही टीम क्वालिफाई कर पाएगी नेक्स्ट राउंड यानी कि सेमीफाइनल के लिए। तो फ्रांस के लिए इंपॉर्टेंट मैच है, ऑस्ट्रिया के लिए भी इंपॉर्टेंट मैच होगा, वो भी चाहेगी कि वो नंबर वन में फिनिश करके सेमीफाइनल में क्वालिफाई करे। अब मैं आपको दिखाता हूँ जो दो मैचेस अभी तक इस ग्रुप के फ्रांस ने खेले हैं उसमें कैसा उन्होंने परफॉर्म किया है। पहला मैच वो टू वन के मार्जिन से डेनमार्क से हार गए थे। एक जो उन्होंने गोल स्कोर किया था उसमें बेंजेमा का गोल था और एंकुंकू ने असिस्ट दिया था। और जो सेकंड मैच था, जो लास्ट मैच था, उसमें फ्रांस ने एक वन वन ड्रॉ खेला क्रोएशिया से, राबियो ने स्कोर किया था और बेनियदर का असिस्ट आया था। तो ये थे फ्रांस के स्टार्टिंग दो मैचेस। ऑस्ट्रिया के आप लास्ट दो मैचेस देखेंगे इसी ग्रुप के, थ्री नील से उन्होंने क्रोएशिया को हरा दिया था। एक क्रोएशिया टॉप टीम है, लेकिन ऑस्ट्रिया ने इस मैच में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया था। अर्नाउटोविच ने स्कोर किया था, ग्रिगोरिच ने स्कोर किया था और साबिटसन ने स्कोर किया था। वोवर के दो असिस्ट और ओनिसुगु का असिस्ट था। बाकी उसके बाद जो सेकंड मैच हुआ था डेनमार्क के अगेंस्ट टू वन से ऑस्ट्रिया हार गई थी, श्लेगर ने गोल मारा था और अर्नाउटोविच का असिस्ट आया था। बाकी ये दोनों टीम्स के रिजल्ट है लास्ट जो दो मैचेस इन्होंने इस ग्रुप के खेले हैं। फिलहाल इस मैच में फेवरेट्स हम फ्रांस को ही करके चलेंगे because squad quality में वो फार बेटर है, एक बहुत बड़ी कंट्री है। लेकिन ऑस्ट्रिया को आप अंडर एस्टिमेट मत करना, स्मॉल लीग में तो हम फ्रांस को ही फेवर करके अपनी टीम बनाएंगे, उनके लिए एक तरीके से ये मैच जीतना भी इंपॉर्टेंट है। बट ग्रैंड लीग में आप कुछ कॉम्बिनेशन जरूर ऑस्ट्रिया फेवर के लिए आना, अपने घर में एक ड्रॉ या एक उलटफेर करके विक्ट्री ये जरूर प्रोड्यूस करने में केपेबल है। तो फिलहाल प्रोबेबल लाइनअप पे हम आते हैं। उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम टेलीग्राम चैनल में कवर करते हैं, उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा यह आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 4400 के आसपास सबसे वाले चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाइए, Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन हो जाइए। अब हम आते हैं प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले फेवरेट्स फ्रांस की बात करते हैं। तो मेरे अकॉर्डिंग ये फेवरेट्स होंगे। अभी के लिए मैं इनके मैक्सिमम प्लेयर पिक करूंगा, यानी कि सेवन प्लेयर मैं फ्रांस के ही पिक करूंगा और अपोनेंट के पिक करूंगा सिर्फ फोर प्लेयर। तो फ्रांस के लिए वरान बाहर हैं और एम्बापे इस मैच में एक बार फिर से डाउटफुल होने वाले हैं। अब ये दोस्तों जो मैंने इलेवन, ये मतलब जो प्रोबेबल इलेवन मैंने लिखी है ना, इसमें पिछली वाली इलेवन से बहुत ज़्यादा चेंजेस हो सकते हैं। ये मैंने एक टॉप फ्रेंच स्पोर्ट्स वेबसाइट से देखी और उनकी मोस्टली टाइम देखना जो इलेवन होती है वो कंफर्म मतलब सेम ही सेफ रहती है, मतलब एक तरीके से वही इलेवन खेलती है, मोस्टली टाइम ऐसा हुआ है। तो यहाँ पे इनके इलेवन देखते हैं। लोरिस कमबैक करेंगे, इनके गोलकीपर हैं, पिछले मैच में इन्होंने रेस्ट किया था। चार इनके डिफेंडर होंगे। लास्ट दो मैचेस इन्होंने थ्री इन द बैक में खेला था, बट आज रूमर्स निकल के आ रहे हैं कि ये फोर इन द बैक खेलेंगे। तो जो चार इनके डिफेंडर होंगे, पवार्ड, कोनाटे जो कि लिवरपूल के प्लेयर है, वरान के रिप्लेसमेंट है, लूकास हर्नांडिस और उनके भाई थियो हर्नांडिस, ये चार इनके डिफेंडर्स होंगे। अब मैं आपको एक चीज़ बता दूं, कोनाटे अभी भी अभी तक मतलब किसी भी फैंटेसी प्लेटफॉर्म में लिस्टेड नहीं है, बिकॉज ये लेट एडिशन थे, वरान मेन टीम में थे, जब वो इंजर्ड हुए उनके रिप्लेसमेंट के तौर पे आए, तो अभी के लिए कोनाटे लिस्टेड नहीं है, बाकी तीन डिफेंडर लिस्टेड हैं। तो मैं इन तीनों को पिक करूंगा, पवार्ड को, लूकास हर्नांडिस को और थियो हर्नांडिस को। इनफैक्ट थियो हर्नांडिस तो इतनी ज़्यादा अटैकिंग है, इतना अच्छा इनका सीजन गया है एसी मिलान क्लब के लिए, जहां वो स्कूडेटो भी जीते, वहां ये इस पोजीशन से कभी भी गोल असिस्ट तक कर सकते हैं। तो इनफैक्ट आप थियो हर्नांडिस को तो स्मॉल लीग में वाइस कैप्टनसी तक दे सकते हैं। बाकी लूकास हर्नांडिस, पवार्ड, ये मेरी अभी के लिए तीन के तीन जो लिस्टेड है डिफेंडर, इन तीनों को ही मैं पिक करके चल रहा हूँ। इन केस अगर कोनाटे खेलते हैं, हो सकता है मैं कोनाटे को लियो लियो क्या लूकास हर्नांडिस से ऊपर प्रीफर करूँ, बिकॉज हमने लिवरपूल में देखा है कोनाटे कितने ज़्यादा हेडर्स में सॉलिड है और डिफेंसिव वाइज भी, पासिंग वाइज भी ये बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। फिलहाल ये तीन मिल रहे हैं, इन तीनों को मैं पिक करके चल रहा हूँ। मिडफील्ड में बुबाकर कमारा और चुआमेनी खेलेंगे। चुआमेनी आपने देखा होगा मैं इनकी इतनी तारीफ क्यों करता हूँ, ये लास्ट दोनों मैचेस में without goal assist thirty plus point देके आ रहे हैं। एक में इन्होंने फोर्टी दिए, एक में थर्टी फाइव दिए। ये एक ऐसा प्लेयर है जो मैं मैक्सिमम मैचेस में कह रहा हूँ, दस में से नौ मैचेस में तो ये I think twenty five thirty point without goal assist दे ही देगा। तो मैं अभी के लिए फिर से मिडफील्ड में चुआमेनी को पिक करके चल रहा हूँ। और आपने अगर न्यूज़ सुनी ली होगी, नहीं सुनी तो मैं बता दूँ, ये रियल मैड्रिड के लिए ऑलरेडी साइन हो चुके हैं, यानी कि इनका ट्रांसफर हो चुका है मोनाको से रियल मैड्रिड में और नेक्स्ट सीजन चुआमेनी आपको रियल मैड्रिड में खेलते हुए दिखाई देंगे। इनके साथ खेलेंगे बुबाकर कमारा जो मार्से के प्लेयर थे, अब एस्टन विला में खेलते हुए दिखाई देंगे इस न्यू सीजन में प्रीमियर लीग में। अच्छा प्लेयर है, डिफेंसिव वर्क कर सकता है, बट अभी के लिए मैं सिर्फ चुआमेनी को पिक कर रहा हूँ, कमारा मैंने पिक नहीं किया है। फॉरवर्ड फोर होंगे, डियाबी और कोमेन विंग्स में खेलेंगे, अटैकिंग मिडफील्ड में ग्रिजमैन होंगे और बेंजेमा होंगे।
फॉल्स नहीं, main striker, main number nine Benzema must pick रहेंगे। और आप जानते हैं इस मैच में एक सेफ कैप्टनसी ऑप्शन भी यही रहेंगे, जिस तरह की ये फॉर्म में चल रहे हैं, बैलन डोर के टॉप कंटेंडर है और मेरे अकॉर्डिंग ग्रीजमैन या इनमें ही कोई एक पेनल्टी लेगा, वैसे हाई चांसेस है बेंजेमा ही ले सकते हैं, यूरोज में भी इन्होंने ली थी, तो बेंजेमा जिस तरह की फॉर्म में है मस्ट पिक रहेंगे और डिफॉल्ट कैप्टनसी ऑप्शन भी रहेंगे। इस मैच में मैं ग्रीजमैन को भी पिक करके चल रहा हूँ, ऑल्दो क्लब फुटबॉल में उतनी अच्छी फॉर्म नहीं है, रिसेंटली नेशनल टीम के लिए भी बहुत अच्छा नहीं किया, लेकिन क्वालिटी बहुत ज़्यादा है, जिस दिन फॉर्म में आ गए इजीली एक दो गोल दो दो तीन असिस्ट तक दे सकते हैं, तो मैं अभी के लिए ग्रीजमैन को भी पिक करके चल रहा हूँ। अब मेरे पास है डियाबी और कोमेन, मैं इनमें किसी एक के साथ जाना हूँ, कोमेन को प्रायोरिटाइज करूँगा, बायर्न म्यूनिक में खेलते हैं, फ्रांस नेशनल टीम में अभी तक as a right wing back खेले थे, बट रूमर्स आ रहे हैं एज अ लेफ्ट मिडफील्ड या लेफ्ट विंगर खेलेंगे। बहुत अच्छा प्लेयर है, क्रॉसेस वगैरह बहुत करता है, चांस क्रिएट बहुत करता है और गोल असिस्ट मार सकता है रेगुलर बेसिस में। बायर्न म्यूनिक में भी आपने देखा काफी गोल असिस्ट करता है, तो मैं अभी के लिए मिडफील्ड में लिस्टेड किंग्सली कोमेन के साथ जा रहा हूँ। डियाबी भी अच्छा प्लेयर है, पेस बहुत है, काउंटर अटैक में भी डिस्ट्रॉइंग हो सकता है, वैसे भी ओपन प्ले से गोल असिस्ट कर सकता है, लेकिन ये फॉरवर्ड सेक्शन में लिस्टेड है ना, वहाँ प्रॉब्लम क्या है, मैं बेंजेमा और ग्रिजमैन के अलावा एक जो टॉप प्लेयर है नंटोविच ऑस्ट्रिया का, उस बंदे को पिक कर रहा हूँ, तो मेरे पास डियाबी के लिए स्पॉट नहीं बचा और डियाबी का मैं बहुत ज़्यादा श्योर भी नहीं हूँ कि गोल असिस्ट नहीं आया कितने पॉइंट देगा, तो डियाबी आपकी ग्रैंड लीग की पिक बन जाएगा। तो ये फ्रांस की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। अभी के लिए जो मैं प्लेयर पिक करके चल रहा हूँ ये तीन डिफेंडर हो गए, हर्नांडिस ब्रदर्स और पवार्ड। चुआमेनी को मैंने पिक किया, मैंने ग्रीजमैन, बेंजेमा और कोमेन ये सात प्लेयर पिक किए हैं। एम्बापे आपको खेलते हुए दिखाई दिए, आप जानते हैं, फिर उनको आग बंद करके पिक कर लेना है और वो फिर कैप्टन वाइस कैप्टनसी के भी सेव ऑप्शन बन जाएंगे। फिलहाल ये मैंने फ्रांस के वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स के स्टेट लिखे हैं, आप ये स्टेट देख सकते हैं। अपोनेंट की बात करने से पहले फिर रिमाइंड दिला दूं, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम टेलीग्राम चैनल में कवर करते हैं, उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन कर सकते हैं। 4300 के आसपास सबसे वाला चैनल आपको मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं ऑस्ट्रिया की। एक चीज़ बता दूं, ऑस्ट्रिया के जो न्यू मैनेजर है ना, वो कौन है? राफ रेगनिक। आपने नाम सुना होगा, लास्ट सीजन मैन यूनाइटेड उन्होंने मैनेज की थी हाफ सीजन से। राफ रेगनिक इनके मैनेजर हैं और जब से रेगनिक आए ऑस्ट्रिया दो मैचेस उनके अंडर में खेले और ऑस्ट्रिया टीम में बहुत इंप्रूवमेंट देखने को मिली है। तो इनके इलेवन देखते हैं। लिडनर इनके गोलकीपर इंपॉर्टेंट होंगे बिकॉज फ्रांस ज़्यादा अटैक करेगी तो लिडनर हमें अच्छे खासे सेविंग पॉइंट्स देंगे, तो अभी के लिए मैं इनके साथ जा रहा हूँ। थ्री इन द बैक में खेलेंगे डेंसो, ट्रोनर और डेविड अलावा, इनके तीन सेंटर बैक हैं। इसके अलावा जो राइट विंग बैक है लाइनर, ये चार बंदे आपको फैंटेसी प्लेटफॉर्म में मिलेंगे डिफेंस सेक्शन में। इनके डिफेंस में दो स्टैंड आउट ऑप्शन है, एक है डेविड अलावा जो इनके लीडर भी हैं, टेलिस्मैन एक तरीके से कह लीजिए, डिफेंडर होते हुए रियल मैड्रिड के लिए खेलते हैं। और यहाँ ना ऑस्ट्रिया नेशनल टीम में रियल मैड्रिड से भी ज़्यादा एडवांस रोल में आपको दिखाई देंगे। लेफ्ट साइड से बहुत क्रॉसेस देते हैं, ये कॉर्नर किक फ्री किक भी यहाँ पे लेते हैं, बहुत चांस क्रिएट करते हैं और ये गोल असिस्ट भी मारते हैं रेगुलर बेसिस में। तो मैं डेविड अलावा को तो श्योरली पिक करूंगा, दो असिस्ट इनके थे वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स में।
बाकी मैं अभी के लिए डेविड अलावा को पिक करके चल रहा हूँ डिफेंस सेक्शन में। लाइनर भी अच्छे हैं, ऐसा विंग बैक होते हुए इस पोजीशन से कभी भी डिफेंसिव वर्क कर सकता है और असिस्ट पोटेंशियल भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। इनफैक्ट यूरोस भी बहुत अच्छा गया था लाइनर का और वर्ल्ड कप क्वालिफायर में लाइनर के भी तीन असिस्ट थे। तो मे बी आपको एक से ज़्यादा पिक करने हैं, आप अलावा के बाद लाइनर के साथ जा सकते हैं या आप हल्के रिस्क टेकर है अलावा ड्रॉप करके लाइनर पिक कर सकते हैं। फिलहाल मैं एक ही चूज कर रहा हूँ, मेरी चॉइस अलावा है, बट ये दोनों मेरी टॉप टू चॉइस है। इन दोनों में चाहे तो दोनों को भी पिक करके चल सकते हैं अगर आपको लगता है लो स्कोरिंग मैच होगा। फिलहाल डांसर और ट्रॉनर मैं इग्नोर कर रहा हूँ। सीवर्ल्ड जो इनका लेफ्ट विंग बैक है, प्लेयर अच्छा है, जिस पोजीशन में खेल रहा है वहाँ से डिफेंसिव ऑफेंसिव वर्क कर सकता है, लेकिन ये बंदा मिडफील्ड सेक्शन में लिस्टेड हो गया ना, वहाँ से इनका क्लीन शीट पोटेंशियल कम हो जाता है। तो मैं अभी के लिए सीवर्ल्ड या साइवर्ल्ड को इग्नोर कर रहा हूँ। श्लेगर और लाइमर दोनों अच्छे प्लेयर हैं, दोनों डिफेंसिव मिडफील्ड में खेलते हैं, जिसमें श्लेगर पिछले मैच में एक रैंडम गोल मार के आ रहा, बट इससे ज़्यादा गोल असिस्ट एक्सपेक्ट मत करना। बुंदेसलीगा में खेलते हैं, डिफेंसिव वर्क करता है, but Laimer box to box आके गोल असिस्ट भी कर सकता है और डिफेंसिव वाइज भी अच्छा है। आरबी लाइप्जिग में इस सीजन इन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है, तो इन दोनों में किसी एक के साथ जाना हुआ, मेरी चॉइस रहेंगे लाइमर। लाइमर श्योरली आपके लिए एक अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं। आप लाइनर और लाइमर में कंफ्यूज मत होना, लाइनर डिफेंडर है और लाइमर मिडफील्डर है। बट फिलहाल मैंने अभी इन दोनों को पिक ना करके मैं गया हूँ इस टीम का जो मेरे according one of the best attacking player है मार्सेल साबिट्सर के साथ, जो बायर्न म्यूनिख में तो ऐसा बैकअप प्लेयर के तौर पे खेलता है, लेकिन ऑस्ट्रिया का मेन क्रिएटिव प्लेयर यही है, बहुत ज़्यादा चांस क्रिएट करता है। इनफैक्ट ऑस्ट्रिया के लिए बहुत ज़्यादा गोल असिस्ट भी करता है। तो मैं अभी के लिए साबिट्जर को पिक करके चल रहा हूँ, बट आप साबिट्जर वाले प्लेस में लाइमर के साथ जा सकते हैं। या आपको लग रहा है अटैक में अर्नाटोविच फ्लॉप जाएगा, आप दोनों साबिट्जर लाइमर को पिक कर सकते हैं। और ये तीनों बंदे श्लेगर हो गए, लाइमर हो गए, साबिट्जर हो गए, बुंदेसलीगा में ही खेलते हैं। अर्नाटोविच इनका टेलिसमैन है, फॉर्मर वेस्ट हैम प्लेयर, अब ये बोलोनिया में खेलता है सीरिया में। अगर ऑस्ट्रिया गोल मारेगी उसमें मोस्ट लाइकली कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूशन अर्नाटोविच का हो सकता है, और मैं फ्रांस के डिफेंस में भी उतना ट्रस्ट नहीं करता, तो मैं अभी के लिए अर्नाटोविच को पिक करके चल रहा हूँ। और हमने इनकी एबिलिटी देखी है, प्रीमियर लीग में भी इन्होंने काफ़ी गोल्स मारे हैं, बट अगर आपको लगता है गोल असिस्ट नहीं आएगा तो पिक मत करना, बिकॉज विदाउट गोल असिस्ट ये ज़्यादा पॉइंट नहीं देंगे। बट मैं अभी के लिए अर्नाटोविच के साथ जा रहा हूँ, और अर्नाटोविच आपको पेनल्टीज में भी दिखाई देंगे। उन्हीं को मैं इग्नोर कर रहा हूँ, ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हैं। तो ये ऑस्ट्रिया की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। अभी के लिए जो इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, गोलकीपर हैं अलाबा और लाइनर डिफेंस है, बाकी साबिट्जर, श्लेगर, लाइमर तीनों अच्छे हैं, बट साबिट्जर और लाइमर में आप मिडफील्ड से किसी एक के साथ जा सकते हैं, फॉरवर्ड में अर्नाटोविच है। फिलहाल ये मैंने स्टैट लिखे हैं वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स के ऑस्ट्रिया के। अभी जो मेरी प्रिडिक्शन है, मैं एक two one narrow France victory के साथ जा रहा हूँ, बट ऑस्ट्रिया अपने घर में एक वन वन ड्रॉ भी करा सकती है। तो ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने ऑस्ट्रिया के लिए एक डिफेंडर, उनके बेस्ट डिफेंडर लाइमल सॉरी अलाबा ले लिए। यहाँ मैंने तीनों डिफेंडर जो गिवन है फ्रांस के उनको भी कर लिया, हर्नांडेज ब्रदर्स और पवार्ड को। यहाँ मैंने चुआमेनी और कोमेन पिक किया, बेंजेमा मेरे कैप्टन है और एंटोआन ग्रिजमैन मैंने पिक किए हैं। मैंने अर्नाटोविच और साबिट्जर पिक किए हैं। अगर आपको लगता है अर्नाटोविच फ्लॉप जाएंगे, आप इनके प्लेस में मिडफील्ड में कोनराड लाइमर को भी कर सकते हैं, या आप साबिट्जर वाले प्लेस में भी लाइमर के साथ जा सकते हैं। और आप डिफेंस में अलावा के प्लेस में लाइनर पिक कर सकते हैं। लाइमर और लाइनर दो अलग अलग प्लेयर्स हैं। कैप्टनसी के सेव ऑप्शन बेंजेमा ही रहेंगे। वाइस कैप्टनसी अगर आप फ्रांस को ट्रस्ट कर रहे हैं एंटोइन ग्रीजमैन अच्छे ऑप्शन है, डिफेंस में थियो हर्नांडिस अच्छे ऑप्शन है, इनफैक्ट हल्के रिस्क टेकर हैं, किंग्सली कोमेन को भी आप वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। और अगर आप एक वन वन टू वन टाइप की स्कोर लाइन या वन वन ड्रॉ के लिए जा रहे हैं, आप अर्नांटोविच या सावित्सर को भी वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। और बाकी एम्बापे खेलते हैं आपको बताइए, फिर वो safe captain vice captaincy option भी बन जाएंगे। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम थी, जो भी मेरी अपडेटेड फाइनल टीम होगी लाइनअप आने के बाद मैं पोस्ट करूंगा Telegram Channel में, उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ज्वाइन कर लीजिए।